बेका और उसका छोटा भाई Tyler अपने नाना नानी के यहाँ एक हफ़्ते की छुट्टियों पर घूमने जा रहे हैं, जहाँ वो अपने नाना नानी से पहली बार मिलेंगे। कुछ घंटों बाद ही अपने नाना नानी के यहाँ ट्रेन से पहुँच जाते हैं, जहाँ बेका और Tyler को बड़े अच्छे अच्छे फूड्स खाने को मिलते हैं, घूमने को मिलता है मतलब एकदम चिल और फन वाली वाइब रहती है। बेका को वीडियोग्राफी का शौक होता है, इसलिए वो अपने घर से लेकर नाना नानी के यहाँ तक बिताए हफ़्ते भर की छुट्टियों पर एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बना रही होती है, जिससे वो हर टाइम बस वीडियो रिकॉर्डिंग करती रहती है। एक रात बेका और Tyler को किसी के दौड़ने की आवाज़ें आती हैं, मगर रात काफ़ी ज़्यादा हो चुकी होती है, इसलिए अपने रूम का दरवाज़ा ओपन करने से डरते हैं। मगर Tyler किसी तरह हिम्मत करके दरवाज़ा खोल देता है, जहाँ वो देखते हैं कि उनकी नानी अजीब हरकतें कर रही हैं इधर उधर भाग रही हैं, कभी रेंग रही हैं, जो इतनी रात को देखना काफ़ी क्रीपी लगता है। ऐसा अगले दिन भी होता है। अब बेका और Tyler इस क्रीपी नाना नानी के हरकतों का पता लगाने के लिए एक कैमरा रूम के बाहर सेट कर देते हैं, ताकि वो रात की पूरी मिस्ट्री का पता लगा पाए। अब जो वो अगले दिन देखते हैं, भाई उनकी नानी, जो शायद उनकी नानी नहीं है, एक चाकू लेके बेका और Tyler के रूम के दरवाजे को स्टैब कर रही होती है। चाकू से दरवाजे पर लगातार मार रही होती है, जिसे देखकर बेका और Tyler को लगता है कि वो अब दोबारा कभी घर नहीं जा पाएँगे और वो एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं और शायद वो उनके नाना नानी भी नहीं है। अब आगे की कहानी बहुत क्रीपी है, जिसे जानने के लिए आपको ये movie देखनी पड़ेगी, जिसका नाम है the visit, जिसका I rating six point two है।